वेलकम, नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical E R Vishal। दोस्तों आज हम earthing और ग्राउंडिंग इसके बारे में थोड़ा देखने वाले हैं दोस्तों। ये हम अभी earthing कर रहे हैं। ये earthing में हमने ये कॉपर की प्लेट लगाई है और ये जीआई की प्लेट है दोस्तों। ये जीआई की प्लेट और वो 25 बाई थ्री का स्ट्रिप है दोस्तों उसका, और वो जो प्लेट है वो 24 बाई 24 की ये प्लेट है दोस्तों। ये प्लेट हम एक ही गड्ढे में हम दो तीन प्लेट लगा रहे हैं दोस्तों। उससे क्या होगा, एक शेड के लिए, एक हमारे पैनल के लिए ऐसे earthing हम दे देंगे। ये हमने, आप पोजीशन इसकी देख सकते हो, हमने ये कैसी प्लेट लगाई है। ये पतंग की तरह दिख रही है दोस्तों, ये पतंग की एक डोर की तरह दिख रही है, जो पीछे उसकी पूंछ है और आगे पतंग की पूरी बॉडी है दोस्तों। ये मैंने एक earthing दिखी है पैनल को दे दी और एक earthing शेड को दे दी है दोस्तों। और वो जो दो earthing आपको यहाँ इस साइड दिख रही है वो डीजी के लिए देने वाला हूँ दोस्तों, जो जनरेटर है हमारा उसके लिए। अभी हम इसमें नमक, कोयला ये सब चीज़ें डालने वाले दोस्तों। पहले तो मैंने ये सब प्लेट्स लगा ली, उसमें पत्थर थोड़े रख के अरेंज कर लिए वो प्लेट्स, और ये नमक हम इसमें डाल रहे हैं दोस्तों। ये नमक हम ट्वेंटी बैग्स डालने वाले हैं और जो कोयला है दोस्तों वो कोयला हम एक आठ बैग डालने वाले हैं दोस्तों। इससे क्या होगा दोस्तों, और ये earthing में मैंने पहले पानी दिया है तो इसमें पानी देना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। पानी अगर नहीं रहेगा तो earthing पूरी ड्राई हो जाएगी और वो कंडक्टिविटी नहीं दे पाएगी दोस्तों। तो earthing हम क्यों करते हैं दोस्तों कि जो अपने इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है वो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में जो चार्ज्ड होता है वो चार्ज्ड डायरेक्टली ग्राउंड हो जाए दोस्तों तो हमें इलेक्ट्रिकल शॉक ना बैठे। ये सेफ्टी के लिए हम करते हैं दोस्तों। सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिकल चीज़ों में, नहीं तो एक्सीडेंट होने के बहुत बड़े चांसेस होते हैं। ये अभी कोयला और ये नमक डालने के बाद हम उसमें मिट्टी डाल रहे हैं दोस्तों। मिट्टी डालने के बाद हम थोड़ा सा पत्थर भी डालेंगे। आप जो रेती होती है, जो आप रिवर सैंड, रिवर सैंड बोलते हैं दोस्तों, रिवर सैंड भी डाल सकते हो। तो आप देख सकते हो मैंने अभी ये पूरा एक लेयर बाय लेयर में इस पर डाल रहा हूँ दोस्तों। एक लेयर मैंने पहले कोयला और नमक का डाला, फिर थोड़ा सा मिट्टी डाला, फिर अभी नमक और फिर से कोयला डाल रहा हूँ और इसमें कंटिन्यू में पानी दे रहा हूँ दोस्तों। ये पानी बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों, अगर नहीं दोगे पानी तो ये पूरा ड्राई हो जाएगा। और ये जो आप पाइप देख सकते हो, ये पीवीसी पाइप मैंने अंदर डाल डाल दिए है। इससे क्या होगा, जो भी बारिश का पानी है, नहीं तो हम जो भी earthing को पानी देंगे तो वो पानी डायरेक्टली earthing के बॉटम लेवल तक पहुंच जाएगा दोस्तों। तो इसीलिए हम इसे पानी कंटिन्यू दे रहे हैं और वो पाइप भी हमने उसी लिए लगा रहे हैं।
तो earthing अभी क्या है दोस्तों, earthing क्यों करते हैं? क्योंकि इलेक्ट्रिकल शॉक ना बैठे। तो इलेक्ट्रिकल शॉक क्यों बैठता है? क्योंकि अगर आप आ, कोई भी करंट आपको लगे तो आपके माध्यम से वो ग्राउंड होता है। बट ये अगर earthing रहेगी, earthing होने के बाद क्या होगा दोस्तों कि वो आपको शॉक नहीं बैठेगा, जो लो रेजिस्टेंस पाथ है वो उसे फॉलो करेगा और ये ग्राउंड डायरेक्टली हो जाएगा दोस्तों। वो करंट जो एक्सेसिव करंट है, वो एक्सेसिव करंट जो फ्लो हो रहा है वो डायरेक्टली ग्राउंड हो जाएगा और ग्राउंड होने के बाद वो शॉक हमें नहीं बैठेगा। आप आ, कौन से भी आपने बहुत बार देखा होगा फ्रिज या दूसरी ऐसी छोटी जो चीज़ें होती है, माइक्रोवेव या बहुत सारे मशीन्स होते हैं जिससे एक नॉर्मल हमें करंट बैठता है दोस्तों। तो वो करंट इसीलिए बैठता है क्योंकि उन्हें earthing नहीं दी जाती है। तो earthing बहुत कंपलसरी है दोस्तों, earthing हमेशा देनी चाहिए, तो हमेशा दीजिए। ये कॉपर वाली earthing मैं डीजी के लिए यूज़ करने वाला हूँ। ये कॉपर वाली earthing आप अगर परचेज़ करने जाओगे तो ये महंगी जाती है दोस्तों, और ये ट्रेडिशनल earthing है। आ, अभी नए सीज़न में यानी नए ज़माने में ये केमिकल earthing करते हैं दोस्तों। केमिकल earthing अच्छी है, वो भी है, बट ये जो ट्रेडिशनल वन वन है हमारी, तो ये हम ट्रेडिशनल वन ही फॉलो कर रहे हैं क्योंकि ये हमारे जो बड़े इंडक्शन मोटर है उन्हें यह हम देने देने वाले हैं दोस्तों। इससे क्या होगा, हमें शॉक, हमारे जो जितने भी लेबर ये काम करने वाले हैं फैक्ट्री पे, उन्हें शॉक नहीं बैठेगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो आप लाइक और शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और आप अगर earthing करने वाले हो तो ऐसी ही earthing कीजिए दोस्तों, लेयर बाय लेयर उसमें मटेरियल डालिए तो आपकी earthing अच्छे से रहेगी। Thanks for watching this video, thanks for watching.